आज सबसे पहले बात करने वाले हैं एक ऐसे शूटिंग सीन की, जिसमें रणबीर कपूर इंटरवल से पहले आने वाले एक्शन सीक्वेंस में एक बड़ी सी गन चलाते हुए दिख रहे हैं। इस वाले सीन को देख के ऐसा ही लगता है कि इस बड़ी सी गन को सीजीआई और वीएफएक्स के थ्रू ही क्रिएट किया गया होगा, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस मूवी के डायरेक्टर का विजन अपने आप में ही एक मास्टर फायर विजन है और मूवी को देखने के बाद ऐसा लगता भी है। हमने संदीप रेड्डी वांगा की कबीर सिंह और अर्जुन रेड्डी मूवी तो देखी ही है, जिसमें नाइन्टी परसेंट मूवी को बिना किसी सीजीआई के शूट किया गया था। तो hello guys, welcome to myCinema. और हाँ, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि एंड में एक ऐसे सीन को दिखाने वाले हैं जिसे मूवी में दिखाया ही नहीं गया था। इस मॉन्स्टर गन का वजन 500 किलोग्राम का है और इस पूरी machine gun और डमी बुलेट्स को बनाने में 80 से 90 वेल्डर्स, कारपेंटर्स, इलेक्ट्रिशियन और कॉन्सेप्ट डिजाइनर लगे। इस machine gun को 3 से 4 महीने के अंदर मुंबई की एक वर्कशॉप में बनाया गया था। आपको बता दें कि इस machine gun में आयरन और स्टील का यूज किया गया था। साथ ही साथ इस मॉन्स्टर गन को बनाने से पहले इसका एक थ्री डी सीजीआई मॉडल बना लिया गया था, जिसकी हेल्प से मैन मेड गन रेडी की गई थी। यह पहली ऐसी मशीन है जिसमें बॉनेट से लेकर ड्राइविंग सीट भी बनाई गई थी, जिसे आसानी से इधर उधर ले जाया जा सकता था, क्योंकि यह मॉन्स्टर गन एकदम कार जैसी लगती थी। मूवी में हमें सेम इसी मॉन्स्टर गन को दिखाया गया था। जब गोल्डन मास्क वाले गुंडे आते हैं तो रणबीर कपूर इस machine gun की ड्राइविंग सीट पर बैठकर इस machine gun को चलाते हुए दिखाए गए हैं। 500 किलोग्राम की इस machine gun को ऑपरेट करना बहुत जोखिम भरा काम था, इंसान चोटिल भी हो सकता था, पर रणबीर कपूर ने प्रॉपर प्रैक्टिस के बाद इस machine gun के साथ फायरिंग वाले इस सीक्वेंस की शूटिंग कंप्लीट की थी। साथ ही साथ आपको बता दें कि इस सीक्वेंस को 4 से 5 दिन के अंदर शूट किया गया था और इस पूरे सीक्वेंस के लिए 12 से पंद्रह हजार डमी बुलेट्स भी बनाई गई थी, जिसकी बारिश इंटरवल से पहले देखने को भी मिलती है। इस वाले सीक्वेंस में ही एक कुल्हाड़ी वाला सीन भी दिखाया जाता है। आपको बता दें कि इस वाले सीन में 100 से अधिक गुंडे गोल्डन मास्क पहनकर हाथ में कुल्हाड़ी लेकर रणबीर कपूर वाले कैरेक्टर पर वार करने आते हैं। इस सीन के लिए 400 से 500 कुल्हाड़ियां और 700 से 800 गोल्डन मास्क भी बनाए गए थे। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि इस मूवी के लिए पहले परिणीति चोपड़ा को कास्ट किया गया था, लेकिन बाद में कुछ रीजंस की वजह से परिणीति की जगह रश्मिका मंदाना को कास्ट कर लिया गया था। साथ ही साथ आपको बता दें कि इस मूवी का थिएटर में स्क्रीन टाइम 3 आवर 21 मिनट का है, जबकि ओटीटी प्लेटफॉर्म पे इस मूवी का रन टाइम 3 घंटे 50 मिनट का है। इसका मतलब यह है कि इस मूवी के बहुत सारे सीन्स को थिएटर में भी नहीं दिखाया गया था। आप इस वाले सीन को ही देख लो, जिसे अर्जुन वैली गाने में तो दिखाया गया था, जबकि मूवी को देखने पर यह सीन कहीं भी नजर नहीं आता है, जिसमें रणबीर कपूर बॉबी देओल को मारने के बाद एरोप्लेन में बैठ के अपने सारे भाइयों के साथ वापस अपने घर आता है। तो अगर आपको ऐसे ही behind the scenes और फैक्ट देखना पसंद है तो myCinema चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं गाइज किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.